आज मैं आप लोगों के साथ मैंने क्या है शॉपिंग पे खरीदा वो दिखाने जा रही हूँ और कल मैंने जो यह सब गमले खरीदे थे नसरी से मैंने कुछ फूल भी लाए पोद भी लाए कुछ पिटुनिया के चोटे-चोटे पोदे लाए है तो उस टाइम में मुझे यह भी दिखा नसरी में तो यह प्लांटर मुझे बहुत ही प्यारा लगा तो खरीदने के लिए मैंने उसको पूछा तो 600 बोला तो मैंने कुछ बार्गेनिंग करके इसको 400 में लिया पता नहीं यह महेंगा हुआ या सस्ता लेकिन मुझे बहुत मेरे यह सब इसके प्लांटर बहुत बड़े-बड़े हुए इसके अंदर ओ फीट नहीं होते थे इसलिए मैंने यह छोटा सा गमले में इसको आदा करके इसको इधर लगाया और बस यही फीट होता है इसलिए मैंने इसको यहां पर लगा दिया मुझे लगता है कि यह देखे मैंने कल घंबा खड़े गांगे ती सब समय करती रहती हूं तो यह जो है यह दिपे यह तो बोटलस है और यह इसको कालर कऱ दिया है और इसमें भी मैं छेद इधर बटम में ड्रैनेज पाद गती है और इसमें चोटे-चोटे प्लांज लगा अगी और ये रहे मेरे पिचुनिया के पौदे जो बहुती कम है क्योंकि मैं ज्यादतर घर में ही उगाती हूँ यह मैंने उस दिन नर्सरी से खरीद कर लाई थी और देखिए उस दिन जब मैं नर्सरी पे गई थी वो प्लांट उस लाई थी मैंने आप लोगों को दिखाया उसी टाइम में यह भी खरीदा और यह बहुत ही अच्छा लगा मुझे क्योंकि ग्रीन कलर मुझे बहुत पसंदे और देखिए इसमें अन्रेडी ड्रेनेज होल ह अर इसमें हम कुछ भी लगा सकते हैं मुझे लगता है कि इसमें इस में सण begitu प्लांक बहुत अच्छा रहेगा क्योंकि वह बहुत ज्यादा भी नहीं बढ़ेगा और इसमें वह छोटा ही रहेगा इसले देखने में बऌत अच्छा रहेगा वैसे तो वहां पना बहुत सार लिए इसमें सपूलेन प्लांट ही अच्छा रहे गा किस देखिए मैं आज ट्रांस्प्लांट करूंगी बहुत सारे पितुनियाज और बहुत सारे तो नहीं है लिए तो मैं अज इसमें इस प्लांटर में मर्धि भरूंगे देश होल को भरण थोड़ा सा बन करने के लिए तो इसके उपर में अभी मठी लगाऊंगी यह अल्रेडी मिक्स है सब मिक्स है इसमें इसमें बालू मिट्टी गार्डन स्वैल और वर्मी कमपोस्ट और बोन मिल भी है हडी का मौल भी है सब अल्रेडी मिक्स किया हुआ है और रेडिमेट है अभी तो मैं उसी को इधर डाल रही हूँ ताकि मैं उसमें कुछ प्लांट लगा पाऊंगी इसमें मैंने आपको पहले बोला है कि मैं सकुलेंट लगाऊंगी इसमें तो यह त्यार हो गया तो यह है वो प्यारा सा चोटा सा सब कुलेंट प्लांट जो आज मैं इस हार्थी वाला प्लांटर में लगाने जा रही हूँ जो आपनी प्रणी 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 यह लगा है तो उसके बाद तुरंद बाद मैंने आपको पर ले बला है कि पानी लगाना चाहिए तो यह बस आज सखुलेन का मेरे चोड़ी हाती पर सखुलेन प्लान हो गया अभी अब देखिए मैं यह मेरा जो गमले है उसमें मैं इट के टुक्रे लगा रही हूं जो मेरे ड्रेनेज होल है उसके उपर लगाने के लिए वैसे तो हम कुछ भी लगा सकते हैं पथर भी लगा सकते हैं तो आप लोग देखी रहे हो आज मेरा पीटूनिया का ट्रांस्प्लांटिंग का दिन है और यह सब मैंने नर्सल से खरीद के लाई हूं मैंने लगाया है लेकिन अभी अभी जर्मिनेट हो रहा है वह बहुत ही चोटे-चोटे है इसलिए वह थोड़ा देर होगा इसलिए मैंने अभी के लिए साथा थो नर्सल से खरीद के लाई हूं और अभी मैं इसको ट्रांस्प्लांट कर रही हूं इधर मैंने सब रेडिमे वह जो मेरा पॉटिंग मिक्सता लगाया है तो इसमें अभी मैं दो लगाये है ट्रांस्प्लांट कर रही हूं इसका माटी मैं नहीं दूंगी क्योंकि वह नसरी का जो माटी होता है उतना अच्छा नहीं होता है जो वह लोग बेशने के लिए लगाते हैं वह माटी वह है अभी इसको ऐसे ट्रांस्प्लांट करूंगी पिटुनिया के तो ज्यादा रूट्स लंबे नहीं होते है डीप नहीं जाते है इसलिए उसको गंबला उसके लिए छोटा ही होना अच्छा है कि इसको संग संग में पानी देना चलिए होता है आप लोग को मैंने बताए और यह ट्रांस्प्लांट मेकप कर रही हूं यह जो मैंने नर्सरी से लाए थी वो अभी एकप्ता होने वाला है मैंने बोला है कि साथी में आप जब लाओगे संग संग में आप उसी टाइम में कभी नहीं करने के लिए बोला था तो मैं भी वही रूल्स फॉलो कर रही हूं कि अभी ये साइद एक हफ्ता होने वाला है इसलिए अभी मैं ट्रांस्प्लांट कर रही हूं तो अब देखिए ये मेरा पिटुनिया का ट्रांस्प्लांटिंग पूरा हो गया आज ज्यादा तो नहीं है शायद आठ पीस है तो अभी मेरे जो सीटलिंग जर्मिने जो हुए है वो बहुत सारे होंगे शायद अभी ये मैंने नर्शरी से खरीद के लाई थी वही है ये देखिए मेरा पिटुनिया का सीट्स जर्मिनेट हो गया है अभी अब पताने कैसे कैसे कलर से बाद में पता चलीगा अब मेरा में एक बाद बढ़ना बुल गएती है आप लोग को लिए जब भी आपको नया प्लांट लगाते हैं तो इसको आप ट्रांस्प्लांट करते हैं तो पानी तो तिरह लगाना लेकिन उसके साथ में पानी में थोड़ा मिक्स करके फर्टिलाजर मिक्स करके आप देंगे तो आपका प्लांस का ग्रोथ बहुत ही अच्छा होगा और बहुत ही हेल्दी भी होगे प्लीज दोंट माइंड मैं डॉग्स दे आर ओल बार्किंग बहुत हल्ला मचा रहे मेरे घर के जो आट कुट्य है और दोस्तों देखिए ये मेरा पेट डॉग है मैंने इसको एड़ स्ट्रीट डॉग है ये बाहर दो मैने का था बहुत बीमार था इसका बोड़ी भी पूरा स्कीन डीजिस था तो मैंने इसको एड़ब किया है स्ट्रीट डॉग है और इसका नाम है टुगी इसलिए आप लोगों को ज्यादतर मेरे वीडियो पर इसका इसको देखेंगे बाट कुदते है सभी अपने अपनी जगह पर है लेकिए मेरे साथ होता है जब भी तो मेरे प्यारे दोस्तों अभी मैं वीडियो एंड करने जा रही हूं फिर अगली वीडियो में मिलते है तो मेरा वीडियो लाइक सब्सक्राइब और शेल जरूर करते ना प्लीज तो फि अजिए